हेलो दोस्तों, तो एक बार फिर से स्वागत है हमारा YouTube चैनल Mission 2 पे। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Class 9 का हिंदी ए का सेट 3, ठीक है। सेट 1 और सेट 2 पहले हम बता चुके हैं, ठीक है। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक को प्रोवाइड करवा देंगे, वहां से जाकर देख सकते हैं, ठीक है। और इसका जो भी 9th Class का Term 2 का जितने भी सारे सब्जेक्ट हैं सारे को हम playlist में डाल दिए हैं, ठीक है। playlist का भी लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। और आप लोग को पता होगा कि पंद्रह जून को 15 जून को हिंदी का एग्ज़ाम होने वाला है। जिन छात्रों का हिंदी ए है वो हिंदी ए का एग्ज़ाम लिखेंगे, जिन छात्रों का हिंदी बी है वो बी का एग्ज़ाम लिखेंगे। दोस्तों मैं playlist में दोनों को डाल दिया हूं, तो वहां से आप लोग देख सकते हैं। चलिए तो ज़्यादा लेट ना करते हम लोग क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन इसमें क्या बोल रहा है, हिंदी ए में सेट 3 का, ठीक है। तो इसका हम लोग देखते हैं क्वेश्चन को। और दोस्तों इस चैनल पे अगर नए हैं तो सबसे पहले subscribe कर बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, ठीक है। इससे क्या है कि हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन, जो भी एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए इसका क्या लिखा हुआ है, खंड का में इसका कुछ गद्यांश दिया हुआ है, ठीक है। गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ना है और इससे जो भी प्रश्न बनते हैं इसका उत्तर आप लोग को देना है, ठीक है। चलिए तो इसको हम लोग एक बार पढ़ते हैं, क्या लिखा हुआ है देखते हैं। हाँ, संघर्ष के मार्ग में अकेला ही चलना पड़ता है, कोई बाहरी शक्ति आपकी सहायता नहीं करती है। परिश्रम, दृढ़ इच्छा शक्ति व लगन आदि मानवीय गुण व्यक्ति को संघर्ष करने और जीवन में सफलता प्राप्त करने का मार्ग प्रशस्त करते हैं। दो महत्वपूर्ण तथ्य स्मरणीय हैं। प्रत्येक समस्या अपने साथ संघर्ष लेकर आती है और प्रत्येक संघर्ष के गर्भ में विजय निहित रहती है। एक अध्यापक ने विद्यालय छोड़ने वाले अपने छात्रों को यह संदेश दिया था, तुम्हें जीवन में सफल होने के लिए समस्याओं का संघर्ष करना होगा। तो दोस्तों आप लोगों को पता है कि जो संघर्ष का मार्ग है वो अकेले चलना पड़ता है, कोई बाह्य शक्ति आपकी सहायता नहीं करेगा, वो खुद आपको करना होगा, ठीक है। यहाँ पे बता रहा है एक अध्यापक विद्यालय छोड़ने वाले अपने छात्रों को संदेश देता है क्या कि तुम्हें जीवन में सफल होने के लिए समस्याओं का संघर्ष करना होगा, ठीक है। सफलता हमें कभी निराश नहीं करेगी। समस्त ग्रंथों और महापुरुषों के अनुभव का निष्कर्ष यह है कि संघर्ष से डरना अथवा उससे विमुख होना अहितकर है, मानव धर्म के प्रतिकूल है, अपने विकास के अनावश्यक रूप से बाधित करना है। आप जागिए, उठिए, दृढ़ संकल्प और उत्साह एवं साहस के साथ संघर्ष रूपी विजय रथ पर चढ़िए, अपने जीवन के विकास की बाधा रूपी शत्रुओं पर विजय प्राप्त कीजिए। तो दोस्तों आप लोग को पहला पैराग्राफ में ही आप लोग को मोटिवेट कर दिया, ठीक है। तो ये आप लोग का मोटिवेशन एक पैराग्राफ है, इसी से आप दो तीन प्रश्न बनते हैं, इसका आप लोग को जवाब देना है, ठीक है। चलिए इसका देखते हैं प्रश्न क्या बन रहा है। पहला क्वेश्चन कह दे दिया, ठीक है, संघर्ष रूपी विजय रथ पर चढ़ने के लिए क्या आवश्यक है। तो दोस्तों इसका आंसर होगा संघर्ष रूपी रूपी विजय रथ चढ़ने के लिए परिश्रम, इच्छा, शक्ति व लगन आदि आवश्यक है। जब तक आप इच्छा नहीं होगा, ठीक है, तब तक आप संघर्ष करेंगे नहीं, और साथ में परिश्रम करना होगा और उस एनर्जी के साथ करना होगा, उस शक्ति और उस लगन के साथ आप लोग को करना होगा, तब आप विजय रथ चढ़ पाएंगे, वरना नहीं चढ़ पाएंगे, ठीक है। चलिए इसी तरह से दूसरा प्रश्न क्या बोल रहा है इस पैराग्राफ से हम लोग देखते हैं। लिखा हुआ है समस्त ग्रंथों और अनुभव का क्या निष्कर्ष है, ठीक है। तो समस्त ग्रंथों और अनुभव का क्या निष्कर्ष है, तो संघर्ष से डरना अथवा उससे विमुख होना अहितकर है, ठीक है। संघर्ष से डरना और उससे विमुख अहित विमुख होना मतलब छोड़ देना, ठीक है, ये क्या है, अहितकर है, ठीक है। तो ये आप लोग का दूसरा आंसर हो गया। तीसरा क्वेश्चन इसमें क्या निकला है, देखिए एक बार, मानवीय शब्द का प्रत्यय क्या है, ठीक है। दोस्तों प्रत्यय जो होता है, ठीक है, वो शब्द के पीछे लगा होता है, ठीक है, उसको हम लोग प्रत्यय कहते हैं। चलिए प्रत्यय के बारे में जब बता दिए तो उपसर्ग भी बारे में बता देते। उपसर्ग जो होता है वो शब्द का पहले लगता है, ठीक है, अब बता देंगे इसके बारे में भी। तो मानवीय, मानवीय शब्द का प्रत्यय क्या है, तो देखिए मानवीय, वीय लास्ट में क्या लग रहा है, ये, ये है ना, वीय, ये है ना, तो ये हम लोग का का नंबर इसका राइट हो जाएगा, ठीक है, इसका उत्तर का का ये हो जाएगा। अच्छा, विजय का विलोम शब्द क्या है, तो विलोम शब्द मतलब होता है दोस्तों उल्टा शब्द, अपोजिट वर्ड, ठीक है। तो विजय का होता है पराजय, विजय मतलब जीतना, पराजय मतलब हारना, ठीक है दोस्तों। चलिए इसके बाद अथवा में करके यहाँ पे क्वेश्चन दे दिया है इस पैराग्राफ को, ठीक है, इस गद्यांश का एक और अथवा में दिया हुआ है, आप दोनों में से एक को बनाना है, ठीक है। चलिए देखिए लिखा हुआ क्या है, निम्नलिखित काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखे। देखिए यहाँ पे एक कविता लिखा गया है, देखिए क्या लिखा हुआ है, साक्षी है इतिहास हम ही पहले जागे हैं, जागृत सब हो रहे हमारे ही आगे हैं, शत्रु हमारे कहाँ नहीं भय से भागे हैं, कायरता से कहाँ प्राण हमने त्यागे हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए नीचे क्या लिखा हुआ है, हम ही पर कंपित कर चुके सुरपति का हृदय भी, फिर एक बार हे विश्व तुम गाओ भारत की विजय। ठीक है, इसके बाद देखिए क्या लिखा हुआ है, कहाँ प्रकाशित नहीं रहा तेज हमारा, दलित कर चुके शत्रु सदा हमें पैरों द्वारा, बतलाओ तुम कौन नहीं जो हमसे हारा, पर शरणागत हुआ कहाँ कब हमें ना प्यारा, बस युद्ध मात्र को छोड़कर कहाँ नहीं हम साध्य, फिर एक बार हे, हे विश्व तुम गाओ भारत की विजय। ठीक है, तो ये था हम लोग का कविता। ठीक है, अब देखिए इससे क्या-क्या प्रश्न निकलता है इसका हम लोग देखते हैं, आंसर करते हैं। ठीक है, क्या लिखा हुआ है, इतिहास किस बल का गवाह है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा इतिहास जो है जागरण बल का गवाह है। ठीक है, इसके बाद दूसरा प्रश्न क्या बनता है, कवि विश्व के लोगों से क्या आह्वान कर रहे हैं और क्यों? तो इसका आंसर हो जाएगा कवि विश्व लोगों के, के आह्वान कर रहे हैं कि भारत शक्ति संपन्न भी है और दयालु भी, हर मुश्किल घड़ी में इसने साथ दिया, इसलिए भारत का विजय गीत गाओ। ठीक है, तो ये कवि विश्व के, के लोगों से क्या आह्वान कर रहा है, कह रहा है कि भारत सबसे शक्ति संपन्न देश है, ठीक है, दयालु है, मुश्किल घड़ी में साथ देता है, ठीक है, इसलिए भारत का विजय गाओ, ठीक है, गीत गाओ, विजय का गीत गाओ। ठीक है, तो इसका दूसरा का आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये सब नोट करते जाइए आप लोग, ठीक है, या स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद तीसरा नंबर प्रश्न देखिए क्या लिखा हुआ है, भारतीय शब्द का प्रत्यय अलग करें। तो दोस्तों जिस तरह से वहां पे भी था, ठीक है, यहाँ पे भी उसी का प्रत्यय पूछ रहा है। तो प्रत्यय हम क्या बोले थे, शब्द के पीछे लगता है ना। तो देखिए भारतीय, तीय, तो लास्ट में क्या आ रहा है, ये, है ना, तो ये हम लोग का इसका आंसर हो जाएगा का। ठीक है, का नंबर में देखिए ये, भारतीय का प्रत्यय क्या होगा, ये। शत्रु, शत्रु का पर्यायवाची शब्द क्या होगा, पर्यायवाची मत, शब्द मतलब होता है अनेक शब्द, एक शब्द का अनेक शब्द। ठीक है, तो यहाँ पे शत्रु को हम लोग और किन किन बात में जानते हैं, ठीक है, तो शत्रु को आप दुश्मन भी लिख सकते हैं, है ना, यहाँ रिपु लिखा हुआ है तो रिपु भी लिख सकते हैं, शत्रु को हम लोग दुश्मन भी कहते हैं, है ना। चलिए उसके बाद हम लोग खंड खा को देखते हैं। दोस्तों ये जो प्रश्न है, छह प्रश्न इसमें टोटल दिया गया है, आपको चार प्रश्न को करना है और ये पार्ट से है, ठीक है, आपके पुस्तक से दिया हुआ क्वेश्चन है। देखिए इसका का नंबर क्या दिया हुआ है, सर थॉमस हे के मायना पर दया भाव के क्या कारण थे। ठीक है, तो सर थॉमस हे के मायना पर जो था क्या दया आया, ठीक है, उसके बारे में देखते हैं। यहाँ पे उत्तर में क्या है, पहले तो सर थॉमस हे ने नाना के महल को तोड़ना चाहते थे, ठीक है। जो भी अंग्रेज थे सर थॉमस हे, वो क्या करते, नाना के महल को क्या करना चाहते थे, तोड़ना चाहते थे। पर बाद में वे नाना की पुत्री मैना पर दया भाव दिखाने लगे, ठीक है। उनको क्या आ गए, दया आने लगा, है ना। इसके बाद इसके लिए उन्होंने प्रयास भी किए। इसका कारण यही था कि मैना उनकी मृत पुत्री मेरी की सहेली थी, ठीक है। जो मेरी की सहेली कौन थी, मैना थी। जो मतलब कि हे का जो पुत्री थी वो कौन थी, ये मे, मेरी थी, ठीक है। और उसी का दोस्त क्या थी, मैना, इसलिए उस पर दया भाव आने लगा। उसका मैना के साथ प्रेम संबंध था, किनका, अंग्रेज का। मेरी उस मकान में आती जाती रहती थी, ठीक है। जो उसकी पुत्री है हे की, अंग्रेज हे की, उस मकान में आते जाते रहते थे। खुद हे भी वहाँ बराबर आते थे। वे मैना को अपनी पुत्री के समान प्यार करते थे। मैना के पास अभी तक मेरी के हाथ से लिखी चिट्ठी सुरक्षित थी। इन सब बातों से जनर-, जनरल हे भावुक हो उठे, ठीक है। उन्होंने मैना पर दया भाव दिखाने का निश्चय किया होगा, ठीक है। तो वो क्यों दया भाव दिखा दिखाने लगे, तो दोस्तों ये था कि उस जो अंग्रेज थी उसकी बेटी मेरी, मीरा, ठीक है, मेरी, मेरी के ही दोस्त की कौन थी, मैना थी, ठीक है। और उनके घर आना जाना लगा रहता था, इसलिए जो अंग्रेज था वो, वो दया भाव दिखाने लगा, ठीक है। तो उम्मीद करते ये समझ में आ गया होगा। आप इसको स्क्रीनशॉट लेके या फिर वीडियो को पॉज करके आप इसको लिख सकते हैं। इसके बाद खा नंबर इसका प्रश्न देखिए क्या लिखा हुआ है। लेखिका महादेवी वर्मा ने बचपन के समय लड़कियों के प्रति समाज की सोच कैसी थी, मेरे बचपन के दिन पाठ के आधार पर स्पष्ट करें, ठीक है। तो क्वेश्चन कह रहा है कि लेखिका महादेवी वर्मा के बचपन के समय लड़कियों के प्रति समाज की कैसी सोच थी, ठीक है। तो देखिए इसका आंसर क्या है, लड़कियों के जन्म के पूर्व लड़कियों की दशा काफ़ी शोचनीय थी, ठीक है। देखो इसके बाद यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, उस समय लड़कियों के जन्म पर उनकी हत्या कर दी जाती थी, ठीक है। जिस समय लेखिका थी उस टाइम क्या होता थी, लेखिका का समय में लड़कियों के जन्म होता था और उसकी हत्या कर दी जाती थी। वह उन्हें परम धाम भेज दिया जाता था। उस समय लड़कियों के प्रति सामाजिक नियम काफ़ी कठोर थे। उन्हें शिक्षा के समान तो या किंचित अवसर प्रदान भी नहीं किए जाते थे। वह किसी भी प्रकार के कार्यों में स्वतंत्र होकर भाग नहीं ले सकती थी। उन्होंने विकास के संबंध में सामाजिक विचार काफ़ी संकन किए थे, ठीक है, संकीर्ण किए थे। तो ये दोस्तों ये है इसका आंसर, इसको आप लोग नोट डाउन कर लो, ठीक है। इसके बाद हम लोग गा नंबर को प्रश्न को देखते हैं। गा नंबर प्रश्न क्या है, एक लकुड़ी, एक लकुटी और कामरिया पर कवि सब कुछ न्यौछावर करने को क्यों तैयार है? ठीक है, तो इसका आंसर देखिए, एक लुकटी मतलब लाठी का बात कर रहा और कंबल मतलब छोटा कंबल का बात कर रहा है, पर कवि रसखान जी तीनों लोगों या का राज्य वैभव भी न्यौछावर करने को तैयार है, क्योंकि यह लाठी गवाले और चरवाहे के रूप में सदैव ही कृष्ण के कर्म कमलों में रहती। दूसरी ओर कंबल भी कृष्ण के कंधों पर दिखाई देता। कृष्ण श्री कृष्ण द्वारा प्रयुक्त दोनों ही वस्तुओं से कवि का विशेष लगाव था। ठीक है दोस्तों, तो ये क्यों न्योछावर हो गए? क्योंकि ये कृष्ण का दोनों था। ठीक है, लाठी भी कृष्ण लिया करते थे और साथ में क्या करते थे, कंबल भी कृष्ण के कंधों पर ही दिखाई देता था, इसलिए वो इस पर विशेष लगाव था। ठीक है, तो इसका गा नंबर का आंसर हो गया दोस्तों, इसको भी आप लोग नोट डाउन कर लो। इसके बाद घा नंबर प्रश्न देखिए एक बार, अर्धरात्रि में कोयल की चीख से कवि को क्या अंदेशा है? ठीक है, तो आधी रात जो थी कोयल के चीख से क्या कवि को क्या महसूस होता है? ठीक है, तो इसका आंसर देखिए, अर्धरात्रि में कोयल की चीख से कवि का अंदेशा है कि भारत में क्रांति का आह्वान हो गया है, देश अपनी गुलामी से मुक्त होने की तत्पर हो रहा है। ठीक है, तो जब कोयल रात को चीखता है तो इससे कवि को ऐसा लगता है, ऐसा महसूस होता है कि भारत में क्रांति का आह्वान हो गया है, देश अपनी गुलामी से मुक्त होने के लिए तत्पर हो रहा है। ठीक है दोस्तों, तो इसका आंसर ये हो जाएगा। अंगा नंबर इसका देखिए क्या लिखा हुआ है, मेघ आए कविता में बादलों को किसके समान बताया गया है? ठीक है, मेघ आए कविता में बादलों को किसके समान बताया गया है? तो इसका आंसर देखिए, मेघों की तुलना गांव में आए मेहमान दामाद से की है। ठीक है, गांव में जो मेहमान आते हैं दामाद जी, ठीक है, तो कितना चहल पहल हो जाता है ना। चलिए, तो दामाद जब ससुराल जाता है तो बन बन उनके जाता है। ठीक है, जब दामाद जब पहली बार जाता है ससुराल तो क्या होता है, बन ठन के जाता है पूरा, है ना। इसी प्रकार बादल भी एक वर्ष बाद बरसने के लिए आए हैं, इसलिए उनके लिए बन उन संवर कर आने की बात कही है। तो दोस्तों जिस तरह से मेहमान दामाद जो होते हैं साल भर में, दो साल में एक बार आते हैं, है ना, उसी प्रकार जो ये वर्षा ऋतु है, ठीक है, बादल जो है, है ना, वो भी क्या होता है, बरसने के लिए आता है, तो साल भर में एक बार आता है ना, तो इसीलिए बोल रहा है कि बन सर कर संवर कर आने के बाद उसी के लिए कही है। ठीक है, इसके बाद किसके समान बताया गया है, तो दामाद के समान। ठीक है, सिंपल सी बात है। आगे देखिए चार नंबर इसका, बच्चों को किस समय और कहाँ जाते हुए देखकर कवि को पीड़ा हुई है? बच्चे काम पर जा रहे हैं कविता का आलोक में लिखिए। तो दोस्तों ये जो बच्चे जो है कहाँ पे जा रहे थे और किस समय जा रहे थे, जिससे देखकर कवि एकदम भावुक हो चुके हैं ना, पीड़ा हो गए, ठीक है, दर्द लगा, तो ये कि कब, जब बच्चे काम पर जा रहे थे होते हैं ना। देखो इसका आंसर क्या है, दिन प्रतिदिन के जीवन में हर किसी को काम पर जाते बच्चों को देखकर अटपटा नहीं लगता। इस उदासीनता के कारण यह हो सकता है कि आज आवश्यकताएं बढ़ती जा रही है और आय के साधन कम होते जा रहे हैं, साथ ही निम्न वर्ग निरंतर आर्थिक तंगी का सामना करता आ रहा है। तो दोस्तों ये बच्चे जो हैं वो छोटे बच्चे हैं लेकिन काम करने जाते हैं, है ना, दिन डेली काम करने जाते हैं। जो स्कूल जाने का समय में वो अब काम करने के लिए जा रहे हैं, तो इससे क्या है कि कवि को दर्द हुआ, पीड़ा हुआ, है ना। तो इसका आंसर ये हो जाएगा दोस्तों, आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं। चलिए इसके बाद हम लोग देखिए, ये था आप लोग का छः प्रश्न यहाँ पे, ठीक है। चार तक आप लोग का, का से चार तक आप लोग का छः प्रश्न था, जिसमें आप लोग को छः प्रश्न में आपको चार बनाना है, ठीक है। ध्यान रखिएगा वरना छः वो मत बनाने लगेगा, ठीक है। छः वो जब बनाने लगेंगे तो आपका टाइम खत्म हो, हो जाएगा, ठीक है। तो एक बार प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। देखिए इसमें क्या प्रश्न में है, देखो एक बार, निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्न को उत्तर देना है, ठीक है। इनमें तीन प्रश्न है जिसमें आपको दो को प्रश्न देना, उत्तर देना है, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है क्वेश्चन, गोपाल प्रसाद ऐसा क्यों चाहते थे कि उनकी बहू ज़्यादा से ज़्यादा दसवीं ही पास हो, ठीक है। तो गोपाल प्रसाद ऐसा क्यों चाहते थे? देखिए उत्तर में क्या है, गोपाल प्रसाद ऐसा चाहने के पीछे का कारण यह सोच रही होगी कि उच्च शिक्षा प्राप्त लड़कियां अधिक जागरूक होती है, मतलब जो ज़्यादा पढ़ती है वो लड़कियां अधिक जागरूक होती है, इससे वे अपने अधिकारों के प्रति सगज रहती है। मतलब कि जो भी लड़की का, जो भी गर्ल्स लोग का अधिकार होता है, ठीक है, तो उससे सगज रहती है, उसको जानती है, है ना। उनमें सोचने समझने और निर्णय लेने की क्षमता बढ़ जाती है, ऐसा गोपाल प्रसाद को लगता है, ठीक है। इस ऐसी लड़कियां बहू बनने बनाने से उन पर अत्याचार नहीं किया जा सकता, उन्हें डराया नहीं जा सकता और अपने ऊपर अत्याचार पर मुंह बंद नहीं रखती है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे गोपाल प्रसाद ऐसा क्यों चाहते थे कि उसकी बहू जो है कम से कम दसवीं पास हो? इसलिए कि जो भी उनको लगता था कि अगर कुछ शिक्षा प्राप्त कर ले तो वो अपने अधिकार के प्रति सगज रहे और उसमें सोचने समझने निर्णय लेने का क्षमता बढ़ जाए, कैपेसिटी बढ़ जाए, ठीक है, और उन पे कोई अत्याचार ना करे और वो जो भी अत्याचार करे उन पे एक्शन ले, ठीक है। इसलिए उनको उसको लगता था कि उसकी बहू कम से कम दसवीं पास हो, ठीक है। तो इसको आप लोग नोट डाउन कर लो। इसके बाद खा नंबर देखिए, खा नंबर देखिए, इसका प्रश्न क्या है, अपनी बेटी का रिश्ता तय करने के लिए रामस्वरूप उमा से जिस प्रकार व्यवहार की अपेक्षा कर रहे थे वह उचित क्यों नहीं है? तो देखिए दोस्तों इसका आंसर क्या है, अपनी बेटी का रिश्ता तय करने के लिए रामस्वरूप अपनी बेटी से उमा इस प्रकार का व्यवहार की अपेक्षा कर रहे थे कि वह सीधी सादी चुप रहने वाली कम पढ़ी लिखी लगने वाली लड़की की तरह व्यवहार करे, ठीक है, और उनका ऐसा सोचना उचित नहीं है। लड़की कोई भेड़ बकरी या मेज कुर्सी नहीं है, उसका भी दिल होता है, उसका उच्च शिक्षा पाना कोई अपराध नहीं है, वह पढ़ी लिखी लड़की जैसा ही व्यवहार करेगी। दोस्तों देखो, रामस्वरूप को ऐसा लग रहा था कि वो जब रिश्ता तय करने गए थे तो उनको लग रहा था कि नहीं, मेरी बेटी जो है वो सीधी साधे रहे, ठीक है, और बिना मतलब पढ़े लिखा जैसा नहीं लगना चाहिए, ऐसा उसको उनको रामस्वरूप को लग रहा था। लेकिन ये गलत है, ठीक है, ऐसा सोचना एकदम गलत है, क्योंकि लड़की भेड़ बकरी या मेज कुर्सी नहीं है, उसका भी दिल होता है कि उच्च शिक्षा पाना कोई अपराध नहीं है, वह पढ़ी लिखी लड़की जैसा व्यवहार करेगी, सिंपल सी बात है ना, पढ़ा लिखा है तो पढ़ा लिखा जैसा व्यवहार करेगा। रामस्वरूप वो गलत सोचते थे इस प्रकार का जो भी व्यवहार किए जो, ठीक है। इसके बाद गा नंबर इसका प्रश्न देखिए दोस्तों, क्या लिखा हुआ है, भूख तो अपने से में से एक साग होती है, ऐसा किसने कब और क्यों कहा, ठीक है। तो इसका उत्तर देखिए दोस्तों क्या लिखा हुआ है, भूख तो अपने ही में साग होती है का आशय है कि यदि भूख लगी हो और उसके सामने रोटियां हो तो व्यक्ति साग होने ना होने की परवाह नहीं करता है, ठीक है। अगर किसी को भूख लगा है तो वो सब्जी मिले या ना मिले, साग मिले या ना मिले, वो खा ही लेगा रोटी किसी भी प्रकार, बल्कि खाना शुरू कर देता है, ठीक है। वो मतलब कोई चीज़ गिनता नहीं कि ये होना चाहिए वो होना चाहिए, भूख लगा है तो खा लेगा, ठीक है। भूख उसे सूखी रोटियों खाने पर विवश कर देती है, सही बात है। अगर आप भूख बहुत ज़्यादा लगा हुआ, आपके सामने रोटी है लेकिन उसके साथ कुछ खाने के लिए नहीं, फिर भी आप रोटी खा लेंगे, है ना। उक्त वाक्य घर की मालकिन ने तब कहा जब माटी वाले उनकी दी हुई एक रोटी को चबा चबा कर चाय के साथ गले के नीचे उतार रही थी। माटी वाली ने मालकिन से कहा कि चाय तो बहुत अच्छा साग बन रही बन जाती है ठकुराइन जी। यह तब यह बात उन्होंने कही थी क्योंकि उन्होंने बुढ़िया को चाय देने से पहले सूखी रोटियां चबाते हुए देख लिया था, ठीक है। तो बुढ़िया को सबसे पहले क्या था कि वो बिना चाय का सूखी रोटी वो चबा रहे थे, ठीक है। तब जब चाय दे तो उसको बोले कि ये साग जैसा बन जाती है, ठीक है। तो इसका आंसर ये हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। भूख लगा होगा आप लोग को भी तो रोटी शांति से खा लेना, ठीक है, साग का <laughs> वेट मत करना वरना वो भी नहीं मिलेगा। चलिए इसके बाद देखिए गा नंबर, हाँ गा नंबर में आपका यहाँ पे लिखा हुआ है खंड गा में इसका कुछ पत्र है, पत्र को हम लोग लिखते हैं। अपने प्रधानाचार्य को पत्र लिखकर अपने मासिक शुल्क को माफ़ करने की प्रार्थना कीजिए, ठीक है। तो जो भी मासिक शुल्क आप अपने स्कूल में देते हैं, जो भी मंथली पेड करते हैं, पैसा देते हैं, ठीक है, उसको आप लोग को माफ़ करने के लिए प्रधानाचार्य को, प्रधानाध्यापक को आप लोग को लिखना है। तो देखिए कैसे लिखना है। सेवा में प्रधानाचार्य जन जोसेफ जोसेफ विद्यालय, ठीक है, कांके रांची। आप जो भी है, जो भी विद्यालय यहाँ पे लिख सकते हैं, प्रधानाध्यापक जो भी स्कूल है ना, हजारीबाग स्कूल, ठीक है, जो भी है बोकारो स्कूल, जो भी। विषय क्या है, विषय क्या है, विषय सब्जेक्ट क्या है, मासिक शुल्क कम करवाने हेतु, ठीक है। इसके बाद देखिए महोदय, सविनय निवेदन यह है कि मैं साकिब अंसारी, आप वहाँ पे अपना नाम भी लिख सकते हैं, किसी और का भी नाम लिख सकते हैं, राम सीता कुछ भी। नवी नौवीं कक्षा का छात्र हूँ। मैं एक निर्धन परिवार से संबंध रखता हूँ। मेरे मेरे पिताजी मुर्गी की एक छोटी सी दुकान है, जिससे इतनी आमदनी नहीं हो पाता कि परिवार का भरण पोषण सुचारू रूप से हो सके। मेरे पिताजी मेरी पढ़ाई लिखाई के बोझ उठाने में असमर्थ है, ठीक है। इतना पहले बता देना है प्रधानाध्यापक को, उसके बाद लिखना है मैं आपसे प्रार्थना करता हूं कि आप मेरे मासिक शुल्क कम करने की कृपा करें, जिससे अपनी पढ़ाई जारी रख सकूं। मैं आपको पूर्ण विश्वास दिलाता हूं कि अपने आचरण और पाठ पठन पाठन में आपको किसी शिकायत का मौका ना दूंगा। उसके बाद कुछ दिनांक लिख देना है, ठीक है। उसके बाद आपका आज्ञाकारी जो भी है, छात्र का नाम, ठीक है, राम कुमार, ठीक है, जो भी है, साकिब अंसारी, कुछ भी है ना, कक्षा नवम, रोल नंबर जितना भी, ठीक है, वन टू थ्री फोर, ठीक है, कुछ भी लिख दो। उसके बाद ये हो जाएगा हम लोग का। इसके बाद देखिए, इसके बाद एक अथवा में करके एक और पत्र दिया हुआ है, इस पत्र को हम लोग पढ़ते हैं। लिखा हुआ है, झारखंड के किसी ऐतिहासिक स्थल का वर्णन करते हुए एक पत्र लिखिए, ठीक है। तो झारखंड कोई ऐतिहासिक स्थल होगा, उसके बारे में किसी भी अपने दोस्त को एक पत्र लिखिए, बताइए, वर्णन करते हुए बताइए, है ना, चर्चा कीजिए। देखिए यहाँ पे आप लोग को लिखना है, प्रिय जो भी नाम होगा, नमस्ते, सप्रेम नमस्ते, जो भी है ना। फिर यहाँ पे एक डेट डाल दीजिएगा और जगह का नाम लिख दीजिएगा। देखिए यहाँ पे उसके बाद स्टार्टिंग कैसे करना है। अभी अभी तुम्हारा पत्र मिला, यह जानकर प्रसन्नता हुई कि तुम लोग स्वस्थ एवं प्रसन्न हो, हम लोग भी सकुशल हैं। तुमने झारखंड के किसी एक ऐतिहासिक स्थल के बारे में जानने की जिज्ञासा प्रकट की है। मैं इसी संदर्भ में तुम्हें बताने जा रहा हूँ कि रांची शहर में मात्र 10 किलोमीटर दूरी पर एक प्राकृतिक सुंदर वातावरण में एक छोटा सी पहाड़ी छोटी सी पहाड़ी स्वामी जगन्नाथ जी की प्राचीन मंदिर अवस्थित है। यह मंदिर यहाँ के राजा सहदेव जी द्वारा लगभग 100 वर्ष पूर्व बनाया गया था। यह प्राचीन मंदिर झारखंड का धरोहर है, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या लिखा हुआ है, प्रतिदिन यहाँ दर्शनार्थियों का मेला लगा रहता है। पहाड़ियों पर मंदिर के पास खड़ा होकर देखने का रांची का मनोहरी विगहम दृश्य हृदय को स्पर्श करता है। प्रतिवर्ष आषाढ़ मास में यहाँ रथ यात्रा का आयोजन होता है। इस अवसर पर झारखंड का सबसे बड़ा मेला भी लगता है। इस अवसर पर तुम भी एक बार अवश्य आओ, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग चर्चा किए कोई ऐतिहासिक स्थल के बारे में, ठीक है। आप अपना जगह का, अपने जगह का, आप झारखंड का कोई भी वो ऐसा स्थल है जो कि ऐतिहासिक है तो उसके बारे में भी अपना दोस्त के पास चर्चा कर सकते हैं, ठीक है, इस पत्र में।
सिर्फ इसमें फॉर्मेट देखिए, फॉर्मेट किस टाइप से बना हुआ है ना, बस उतना अगर आप लोग लिख देते हैं तो आपका नंबर नहीं कटने वाला है, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, पूज्य चाची जी मेरा प्रणाम निवेदित करना, ठीक है। उसके बाद तुम्हारा अभिन्न मित्र जो भी है, तुम्हारा मित्र, तुम्हारा प्रिय मित्र, तुम्हारा अच्छा मित्र जो भी है ना, राजेश, सीता, गीता, जो भी लिखना होगा, ठीक है। इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे एक निबंध लिखना है। निबंध सेवन नंबर में आप लोग को यहाँ पे तीन निबंध को लिखने को कहेगा, जिसमें आप लोग को उसमें एक ठो लिखना, ऑप्शन में रहेगा तीन निबंध रहेगा जिसमें एक ठो लिखना है। हम यहाँ पे हमारा राज्य झारखंड के बारे में बताए हैं, इसको एक बार देख लीजिए। परिचय लिखना है, इतिहास लिखना है, सीमा लिखना है, निवासी, संसाधन और उपसंहार में लिखना है, ठीक है। तो एक बार हम लोग भूमिका लिखते हैं। सुरम्य पहाड़ी और वनों से आच्छादित हमारा राज्य झारखंड प्रकृति का क्रीड़ा स्थल है। एक बार जो यहाँ आ गया फिर यहीं का होकर रह जाना चाहता है। यहाँ की स्वनिर्म भूमि साम्य श्यामला रत्नगर्भा और वन संपदा से परिपूर्ण है। इसकी प्राकृतिक छटा अनूठी है। हर ओर से प्राकृतिक अपनी नोखी छटा बिखेरती रहती है। तो दोस्तों भूमिका में आप लोग को लिख देना है कि यहाँ पे वन्य पहाड़ से चारों ओर घिरा हुआ है, यहाँ पे पहाड़ वगैरह है, ठीक है। जो भी यहाँ पे भूमिका यहाँ के बारे में, झारखंड के बारे में लिख देना है। तो इसको आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं, इसको भी उतार सकते हैं। इसके बाद देखिए इतिहास में क्या है। अबुल फजल ने आईने अकबरी में इस प्रदेश को झारखंड नाम से संबोधित किया, ठीक है, आईने अकबरी। आज नवोदित राज्य का नाम झारखंड हो गया। इसका इतिहास भी अत्यंत प्राचीन है। ईसा के लाखों वर्ष पूर्व पत्थर के हथियार, बर्तन, उपकरण आदि मिले हैं। पहले बिहार और उड़ीसा संयुक्त रूप में एक साथ थे। देखिए पहले झारखंड से जो थे, बिहार भी और उड़ीसा भी साथ में थे, ठीक है। 1936 में बिहार और उड़ीसा अलग अलग प्रांत बन गए। बिहार के साथ इस भूप्रदेश का अपेक्षित विकास नहीं हो रहा था, अतः अलग राज्य के लिए झारखंड में बहुत दिनों से आंदोलन भी चला। मतलब कि झारखंड को अलग राज्य बनाने के लिए इसका आंदोलन भी चला। अंततः 15 नवंबर 2000 को बिरसा मुंडा के नाम पर नाम जन्म दिवस पर भारतीय मानचित्र पर 28वें राज्य के रूप में झारखंड प्रदेश का उदय हुआ। तो दोस्तों ये था हम लोग का इतिहास। यहाँ पे क्या है कि जो उड़ीसा था वो 1936 में बिहार से अलग हो गया, ठीक है, बिहार झारखंड से। उसके बाद 2000 ईस्वी में जब बिरसा मुंडा का जन्म दिवस था, ठीक है, उस टाइम ये जो है झारखंड भी अलग हो गया और अट्ठाईसवां राज्य बना। तो ये था इस, इसका इतिहास। नोट डाउन कर लो दोस्तों इसका। आगे देखिए इसका क्या लिखा हुआ है, अलग राज्य। अलग राज्य कब हुआ? 2001 की जनगणना के अनुसार यहाँ की आबादी करीब दो करोड़ उनहत्तर लाख है, ठीक है, 2001 की जनगणना के अनुसार, ठीक है। आप लोगों को पता होना चाहिए कि हर प्रत्येक 10 वर्ष के बाद जनगणना होता है, ठीक है। तो 2001, 2011, 2021 इस तरह से जनगणना होता है, ठीक है। उसके बाद देखिए जनगणना के अनुसार यहाँ की आबादी करीब दो उनहत्तर लाख है। उस इस इसके उत्तर में बिहार, पूर्व में पश्चिम बंगाल, पश्चिम में अपने मित्र छत्तीसगढ़ और दक्षिण में उड़ीसा। झारखंड में तीस से के करीब जनजातियां रहती हैं, जिसमें अस्था, संथाल, मुंडा, गुंडा लिखा गया, मुंडा होगा है ना, और उरांव की ये तीन अत्यंत प्रमुख है, ठीक है। तो ये था इसका यहाँ की आबादी के बारे में, ठीक है। यहाँ पे आप अलग राज्य न लिख के यहाँ पे आबादी भी लिख सकते हैं, ठीक है, जनसंख्या भी लिख सकते हैं। आगे देखिए इसका निष्कर्ष क्या है। निष्कर्ष में नए राज्य के निर्माण से यहाँ के लोग अत्यंत आशान्वित हैं। इस प्रदेश में अनेक संभावनाएं हैं। झारखंड राज्य बने लगभग पंद्रह वर्ष बीत चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पंद्रह वर्ष नहीं, झारखंड राज्य बने लगभग कितना वर्ष बीत चुके हैं, तो बाईस वर्ष, चूँकि दो हज़ार बाईस चल रहा है ना, तो बाईस लिखिएगा यहाँ पे। चलिए इसके बाद हम लोग देखते हैं एट नंबर प्रश्न। एट नंबर प्रश्न में आप लोग को संवाद को लिखना है, जो कि सबसे इजी क्वेश्चन होता है ये, ठीक है, किसी अपने से लिखना है, ठीक है। यहाँ पे देखो पहला क्या दिया हुआ, अपने परीक्षा के एक दिन पूर्व मित्र से बातचीत का संवाद को लिखना है। तो परीक्षा में आप अपने दोस्त से कैसे बात करते हैं परीक्षा के एक दिन पहले, बाप रे बहुत डर लग रहा है हमको, हम याद भी किए हैं सो भूल जा रहे हैं, इस टाइप से आप बात करते हैं ना। तो यही इसी बात को आप लोग को यहाँ पे लिखना है। तो यहाँ पे आप अपना लिखें, नाम लिखें, अपना दोस्त का नाम लिखें, या फिर लिखें मित्र वन मित्र टू। देखिए मित्र वन क्या है, एक आइडिया दे देते हैं कैसे लिखना है। रमेश कल परीक्षा है, तुमने तैयारी कर ली? तो मित्र टू बोलता है रोहित मैंने तैयारी कर ली पर मुझे बहुत डर लग रहा है। मित्र वन बोलता है डर तो मुझे भी लग रहा है, थोड़ा थोड़ा पता नहीं क्या क्या प्रश्न आएंगे। मित्र टू बोलता है सच, हम सारा भी पढ़ लेते फिर भी यही सोचते हैं कि परीक्षा कैसी होगी। मित्र वन बोलता है रमेश कल हम कल सम, समय पर आ जाना, लेट मत होना, हमेशा लेट हो जाते हो, और याद से आना, प्रवेश पत्र लेकर आना, जो भी एडमिट कार्ड है साथ में ले आना। इस तरह से हम लोग बात करते हैं ना एग्जाम के एक दिन पहले, हाँ बिल्कुल बात करते हैं। उसके बाद देखिए मित्र टू बोलता है बहुत धन्यवाद, तुमने याद दिला दिया, मैं पिछली बार ही भी भूल गया था। मित्र वन बोलता है हाँ मुझे पिछली बार तुम रोल नंबर घर में भूल गए थे, जो भी एडमिट कार्ड घर में भूल गए थे, कितनी मुश्किल से परीक्षा दी थी। तो मित्र टू बोलता है अब कुछ पढ़ाई कर लेते हैं और कल मिलते हैं। तो मित्र वन बोलता है ठीक है। तो इतना आप लोग दस लाइन, पाँच लाइन, आठ लाइन जो भी है लिख दीजिएगा, तो आप लोग का नंबर यहाँ से नहीं कटने वाला है, पाँच मार्क्स आराम से मिलेगा, ठीक है। उसके बाद देखिए सब्जी खरीदने आई महिला और सब्जी वाले के मध्य बातचीत को संवाद के रूप में लिखना है। तो दोस्तों अगर आप जाते हैं जो भी है ना सब्जी खरीदने के लिए और सब्जी वाले के बीच कैसे कैसे बात करते हैं, उस प्रकार से यहाँ लिखना है। तो देखिए महिला क्या बोलती है, भैया कुछ सब्जियाँ चाहिए। दुकानदार बोलता है बहन जी बताइए क्या क्या दूँ। तो महिला बोलती है तुम्हारी दुकान में कौन कौन सी सब्जी सस्ती है। तो दुकानदार बोलता है बहन जी आजकल सारी सब्जियां महंगी हो रही है, वैसे भी बरसात के मौसम में सब्जियां महंगी हो जाती है। तो महिला बोलती है भैया तुम तो हर मौसम में लूटते रहते हो, चलो एक किलो आलू और एक किलो प्याज दे देना, कितने हुए? तो दुकानदार बोलता है एक सौ बीस रुपये। महिला, अरे तुम तो दिन में ही लूट रहे हो, कितनी महंग इतनी महंगाई तो नहीं है। तो दुकानदार बोलता है ठीक लगा लूँगा, बताइए और क्या दूँ? महिला बोलती है एक किलो गोभी और एक किलो बैगन और आधा किलो मूली दे देना, अब बताओ पैसे। उसके बाद फिर दुकानदार बोलता है अब कुल दो सौ सत्तर रुपये दे दो। तो महिला बोलती है इतना नहीं, आप दो सौ पचास रुपये ले लो और धनिया मिर्च और अदरक भी डाल देना। दुकानदार नहीं बहन जी इतना भी नहीं दे सकता, आप या तो दो सौ सत्तर दे दो या दो सौ पचास रुपये देकर सब देकर ये सब मुफ्त ले लो, ठीक है। तो ये चीज़ बोल रहे हैं दुकानदार जब गुस्सा हो जाते हैं तो, है ना। उसके बाद महिला बोलती है तुम लोग सस्ती खरीद कर महंगा बेचते हो। तो दुकानदार बोलता है बहन जी इस महंगाई में पेट पालना मुश्किल हो रहा, आप सब के सहारे ही जी रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरह से आप दो कोई दो एक महिला और दुकानदार बात करती है जब सब सब्जी खरीदने जाती है। तो दोस्तों ये था हम लोग का आप लोग का पूरा ये मॉडल सेट थ्री का पूरा सॉल्यूशन। आप लोग इसको एक नोट डाउन कर सकते हैं पूरे अच्छे तरीके से, ठीक है। और तैयारी जम के कीजिए, चूँकि इस बार जो एग्ज़ाम में आने वाला है मॉडल सेट से लगभग क्वेश्चन रहेगा, तो आप लोग याद करना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है, एकदम स्टार्ट कर दीजिए। सेट वन सेट टू तो पहले भी आप देख लिए होंगे, अगर नहीं देखे होंगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, वहां से आप देख सकते हैं, ठीक है। और आप लोग को वीडियो को देखने के लिए सबसे पहले thank you, ठीक है। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो यहाँ पे जो दिख रहा है उसको लाइक बटन को ज़रूर दबा दीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे जो उसके नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन होगा इसको जाके प्रेस कर दीजिएगा, आपका इस तरह से इंटरफेस नज़र आना चाहिए, ठीक है, ग्रे कलर का। और बेल आइकन बटन भी बगल में है, उसे प्रेस कर दीजिएगा। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, ठीक है। और अपने दोस्त और रिलेटिव को शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो, ठीक है। धन्यवाद।